Good morning everyone, welcome to exam orbit classes. आज है 20 अगस्त और आज के इस सेशन में 20 अगस्त से बनने वाले सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले नज़र डालते हैं आज की महत्वपूर्ण सुर्खियों पर। दही हांडी को मिला महाराष्ट्र में साहसिक खेल का दर्जा। हर घर जल प्रमाणन प्राप्त करने वाला भारत का पहला राज्य बना गोवा। मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने लॉन्च किया make India number one mission. रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह आत्मनिरीक्षण सशस्त्र बल न्यायाधिकरण पर राष्ट्रीय संगोष्ठी का करेंगे उद्घाटन। नासा का चंद्र रॉकेट पहले उड़ान परीक्षण के लिए प्रक्षेपण पैड पर पहुंचा। असम ने निर्धन बच्चों को शिक्षित करने के लिए शुरू की विद्यारथ स्कूल ऑन व्हील्स परियोजना। राइन नदी का जल स्तर रिकॉर्ड निचले स्तर पर पहुंचा। मंडला बना भारत का पहला कार्यात्मक रूप से साक्षर जिला। जर्मनी में भारतीय समुदाय के पहले प्रतिनिधि चुने गए गुरदीप सिंह रंधावा। एडलवाइस एमएफ ने पेश किया भारत का पहला गोल्ड और सिल्वर फंड। अब डिस्कस कर लेते हैं कल के सेशन के बारे में। कल हम लोगों ने क्या-क्या पढ़ा था, क्विक रिवीजन करेंगे। वोस्तोक 2022 सैन्य अभ्यास का आयोजन किया जाएगा रसिया में, जिसमें भारत भी भाग लेगा। अरुणाचल प्रदेश ने ड्रोन सेवा की पहली उड़ान मेडिसिन फ्रॉम the sky शुरू की है। देश की पहली ई डबल डेकर वातानुकूलित बस का उद्घाटन किया गया है नितिन गडकरी के द्वारा, और उद्घाटन कहाँ पर किया गया है तो मुंबई महाराष्ट्र में। स्वच्छ और हरित ऊर्जा को बढ़ावा देने के लिए एशिया के सबसे बड़े संपीड़ित बायोगैस संयंत्र को कहाँ शुरू किया गया है? पंजाब के संगरूर में। संयुक्त राष्ट्र के नए जलवायु प्रमुख बन गए हैं साइमन स्टील। किस भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के प्रतिष्ठित सदस्य के घर को ब्लू फ्लैग सम्मान मिला है? दादा भाई नौरोजी के घर को। केंद्र सरकार ने भारतीय रिजर्व बैंक के बोर्ड में चार स्वतंत्र निदेशकों को पुनः नियुक्त कर दिया है। एसबीआई ने स्टार्टअप के लिए समर्पित पहली शाखा खोली है बेंगलोर, कर्नाटक में। अंतर्राष्ट्रीय पुरुष hockey tournament Sultan Azlan Shah cup 2022 का आयोजन किया जाएगा इपोह, मलेशिया में। संयुक्त राष्ट्र के उच्च स्तरीय इंटरनेट पैनल में शामिल किया गया है अलकेश कुमार शर्मा को। तो फ्रेंड्स, ये था कल का करंट अफेयर। अगर आप लोगों को डिटेल से जानना है तो कल की क्लास ज़रूर देख लीजिएगा। चलिए डिस्कस करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन आज के सेशन का।
किस राज्य सरकार ने लोकप्रिय खेल दही हांडी उत्सव को साहसिक खेल का दर्जा देने का फैसला किया है? तो फ्रेंड, जो दही हांडी उत्सव है इसे साहसिक खेल का दर्जा दिया जाएगा महाराष्ट्र सरकार के द्वारा। आइए डिस्कस कर लेते हैं इसके बारे में। तो महाराष्ट्र में दही हांडी को साहसिक खेल का दर्जा मिलेगा। इस खेल में भाग लेने वाले गोविंदाओं को सरकारी नौकरी भी दी जाएगी, यानी कि दही हांडी उत्सव में शामिल होने वाले युवक खेल कूद कोटे के अंतर्गत सरकारी नौकरियों के लिए आवेदन कर पाएंगे। अन्य ऑप्शंस के बारे में भी डिस्कस कर लेते हैं। अगर आप लोगों से पूछ लिया जाए कि सिग्मो फेस्टिवल कहाँ पर मनाते हैं फ्रेंड्स, तो याद रखेंगे गोवा में मनाया जाता है। हॉर्नबिल फेस्टिवल का आयोजन किया जाता है नागालैंड राज्य में। ओणम उत्सव कहाँ मनाते हैं? तो केरल में मनाते हैं और साथ ही मकर विलक्कु त्योहार भी केरल में मनाया जाता है सबरीमाला मंदिर के अंदर। आगे डिस्कस करेंगे दही हांडी उत्सव के बारे में। जैसा कि अभी आप सभी जानते होंगे कि जन्माष्टमी के जन्माष्टमी का जब आयोजन होता है उसी के थ्रू इसे मनाया जाता है। इसमें होता क्या है फ्रेंड्स, तो इस उत्सव में रस्सी के सहारे हवा में लटक रही दही से भरी मटकी को मानव पिरामिड बनाकर फोड़ा जाता है। आगे डिस्कस कर लेते हैं हाल ही में चर्चा में रहे प्रमुख महोत्सव या फेस्टिवल। शीतल षष्ठी त्योहार कहाँ मनाया गया था? तो इसका आयोजन किया गया था उड़ीसा राज्य में। ढोल उत्सव मनाते हैं पश्चिम बंगाल में। कचई लमन फेस्टिवल का आयोजन किया जाता है मणिपुर में। सरहुल त्योहार मनाया गया था झारखंड में। तोरैया महोत्सव 2022 ये मनाया गया था अरुणाचल प्रदेश में। हैरत महोत्सव का आयोजन किया गया था जम्मू कश्मीर में। अंतर्राष्ट्रीय चेरी ब्लॉसम फेस्टिवल मनाते हैं मेघालय में। मेदाराम जतारा महोत्सव 2022 का आयोजन किया गया था तेलंगाना राज्य में। अब आप लोगों को कमेंट्स बॉक्स में बताना है कि लेवेंडर फेस्टिवल का आयोजन कहाँ किया जाता है। फ्रेंड्स, अगर आप लोग पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे आप लोगों को क्लास का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगा। अगर आप लोगों को क्लास अच्छी लग रही है तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और लाइक कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, खबरों में रही राइन नदी किस सागर में गिरती है? तो फ्रेंड्स, जो राइन नदी है ये सुर्खियों में बनी हुई है क्योंकि इसका जो जल स्तर है वो काफ़ी सूख गया है और ये यूरोप की एक प्रमुख नदी है जो कि उत्तरी सागर में अपना जल गिराती है। इसका उद्गम होता है अल्पास पर्वत से, ठीक है। जल कहाँ पर गिराती है? तो ये उत्तरी सागर में अपना जल गिराती है। जैसा कि आप सभी मैप में उत्तरी सागर यानी कि नॉर्थ सी की लोकेशन देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा नॉर्थ सी, ठीक है। आगे डिस्कस कर लेते हैं अन्य ऑप्शंस के बारे में, जैसे कि भूमध्य सागर। अगर आप लोगों से पूछ लिया जाए कि जो नील नदी है ये अपना जल कहाँ पर गिराती है फ्रेंड्स, तो याद रखेंगे भूमध्य सागर यानी कि मेडिटेरियन सी में गिराती है।
यूरोप की एक प्रमुख नदी है, आप सभी ने सुना होगा, वोल्गा नदी। वोल्गा नदी अपना जल कहाँ गिराती है? तो वोल्गा नदी अपना जल गिराती है कैस्पियन सागर में। यूरोप की एक और नदी है डेन्यूब नदी। डेन्यूब नदी कहाँ जल गिराती है? तो काला सागर में डेन्यूब नदी अपना जल गिराती है। तो चारों नदियों की, चारों नदियों के बारे में आप सभी को याद रखना है। आगे डिस्कस कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन देखेंगे, हर घर जल प्रमाणन प्राप्त करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बन गया है? तो फ्रेंड्स, हर घर जल प्रमाणन प्राप्त करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है गोवा। अगर आप लोगों से पूछा जाए कि कौन सा राज्य बना है तो गोवा बना है। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि हर घर जल प्रमाणन वाला भारत का पहला जिला कौन सा बना है तो जिला बना है बुरहानपुर। बुरहानपुर आपको देखने को मिलेगा मध्य प्रदेश राज्य में। ठीक है, चलिए आगे डिस्कस कर लेते हैं कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट। क्या है हर घर जल मिशन? तो फ्रेंड्स 2020-21 के बजट में जल जीवन मिशन या हर घर जल योजना की घोषणा की थी। जल जीवन मिशन की परिकल्पना ग्रामीण भारत के सभी घरों में 2024 तक घरेलू नल कनेक्शन के माध्यम से स्वच्छ और पर्याप्त पेयजल उपलब्ध कराने के लिए इसकी शुरुआत की गई थी। इसकी, इसका जो उद्देश्य है वो देश के सभी घरों में पाइपलाइनों के माध्यम से स्वच्छ पानी की आपूर्ति करना है। आगे डिस्कस करेंगे अन्य जानकारियाँ। जल शक्ति जो मंत्रालय है इसका गठन कब किया गया था? तो 2019 में जल शक्ति मंत्रालय बनाया गया था। पहले मंत्री कौन है? तो गजेंद्र सिंह शेखावत हैं। ड्रिंक फ्रॉम टैप वाला भारत का पहला शहर कौन सा है? पुरी है, जो कि आपको उड़ीसा में देखने को मिलेगा। भारत का पहला वाटर प्लस शहर है इंदौर। इंदौर कहाँ पर है? तो ये मध्य प्रदेश में है। किस मंत्रालय ने 100 दिवसीय सुजलम अभियान की शुरुआत की थी? तो इसे जल शक्ति मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, make India number one mission किसने लॉन्च किया है? तो friends make India number one mission launch किया गया है दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जी के द्वारा, जिन्हें आप सभी पिक में देख सकते हैं। आइए डिस्कस कर लेते हैं इस मिशन के बारे में। तो फ्रेंड्स ये make India number one mission पहला पॉइंट याद रखेंगे, दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जी ने इसे लॉन्च किया है। साथ ही इसी के देश के फिर से महान और नंबर वन बनाने के लिए पांच मंत्र दिए गए हैं इनके द्वारा। पांच मंत्र कौन-कौन से हैं एक बार देख लेते हैं। देश के हर बच्चे को मुफ्त और गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्रदान करना, देश के प्रत्येक नागरिक को मुफ्त और सर्वोत्तम चिकित्सा उपचार, हर युवा को रोजगार, हर महिला को सम्मान, समान अधिकार और सुरक्षा, किसानों को उनकी उपज का उचित मूल्य देना है। तो ये पांच मंत्र इनके द्वारा दिए गए हैं। आगे डिस्कस कर लेते हैं मेक इन इंडिया कार्यक्रम, इसकी शुरुआत कब की गई थी फ्रेंड्स? तो मेक इन इंडिया कार्यक्रम की शुरुआत की गई थी 25 सितंबर 2014 में। मेड इन इंडिया का उद्देश्य क्या है? तो भारत को एक विनिर्माण हब के रूप में विकसित करना है। मेक इन इंडिया का प्रतीक क्या है फ्रेंड्स? तो जैसा कि आप सभी ने देखा होगा, इसका प्रतीक है शेर। अगला क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, किस राज्य ने विद्यारथ स्कूल ऑन व्हील्स परियोजना लॉन्च की है? तो फ्रेंड, जो विद्यारथ स्कूल ऑन व्हील्स परियोजना है, इसकी शुरुआत की गई है असम सरकार के द्वारा। आइए डिस्कस कर लेते हैं इस योजना के बारे में। तो असम के मुख्यमंत्री यानी कि हिमंत विश्व शर्मा ने विद्यारथ स्कूल ऑन व्हील्स परियोजना का शुभारंभ किया है। इसका उद्देश्य वंचित बच्चों को 10 महीने के लिए प्रारंभिक शिक्षा तक पहुंच प्रदान करना और 10 महीने के बाद बच्चों को शिक्षा की सामान्य प्रणाली में एकीकृत किया जाएगा। साथ ही इस परियोजना के तहत छात्रों को मुफ्त मध्यम भोजन, वर्दी और पाठ्य पुस्तक भी दी जाएंगी असम सरकार के द्वारा। आगे डिस्कस करेंगे स्पेशल डोज फॉर एग्जाम में। राष्ट्रीय शिक्षा मंत्रियों का जो सम्मेलन आयोजित किया गया था, ये कहाँ पर हुआ था? तो गांधीनगर गुजरात में इसका आयोजन किया गया था। 1947 से 1958 तक स्वतंत्र भारत के पहले शिक्षा मंत्री के रूप में किसने कार्य किया था? मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने। भारत में शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है फ्रेंड्स? तो 5 सितंबर को शिक्षक दिवस का आयोजन किया जाता है। अब आप लोगों को कमेंट्स बॉक्स में बताना है कि नई शिक्षा नीति कब लागू की गई है। प्राथमिक विद्यालयों में छात्रों को नामांकित करने के लिए सत्रहवें शाला प्रवेश उत्सव अभियान की शुरुआत किसने की थी? तो ये गुजरात के मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल द्वारा इसकी शुरुआत की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, खबरों में रहा चंद्र रॉकेट का संबंध किससे है? तो फ्रेंड, जो चंद्र रॉकेट है ना, इसका संबंध है नासा से। नासा इसे लॉन्च करने वाला है 29 अगस्त को। नासा कहाँ की अंतरिक्ष एजेंसी है? तो नासा अमेरिका की अंतरिक्ष एजेंसी है। नासा का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो वॉशिंगटन डीसी यानी कि अमेरिका के कैपिटल में है। नाटा की, नासा की जो स्थापना की गई थी वो की गई थी 1958 में। अब आप लोगों को कमेंट्स बॉक्स में बताना है कि इसरो की स्थापना कब की गई थी और इसरो का हेडक्वार्टर कहाँ पर है। अगला क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, आत्मनिरीक्षण सशस्त्र बल न्यायाधिकरण पर राष्ट्रीय संगोष्ठी का उद्घाटन कौन करेंगे? तो फ्रेंड, जो राष्ट्रीय संगोष्ठी है ना, इसका उद्घाटन किया जाएगा रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के द्वारा। कहाँ पर आयोजित किया जाएगा? तो ये नई दिल्ली में होने वाला है, यानी कि आज। इसका उद्देश्य क्या है? तो सशस्त्र बलों के सेवारत कर्मियों, भूतपूर्व सैनिकों, उनके परिवारों और युद्ध में शहीद हुए जवानों की विधवाओं को जल्दी और कम खर्च वाला न्याय सुनिश्चित करने के लिए न्यायाधिकरण के कामकाज का विश्लेषण करना है। कहाँ पर होने वाला है? तो ये नई दिल्ली में होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, भारत का पहला आदिवासी कार्यात्मक रूप से साक्षर जिला कौन सा बन गया है फ्रेंड्स? तो आदिवासी कार्यात्मक रूप से भारत का पहला साक्षर जिला बन गया है मंडला। मंडला कहाँ पर है फ्रेंड्स? तो मंडला देखने को मिलेगा आपको मध्य प्रदेश में। आइए डिस्कस कर लेते हैं आगे। तो पूर्ण रूप से कार्यात्मक साक्षर होने का मतलब क्या है? अब मंडला जिले के सभी लोग अपना नाम लिख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, गुरदीप सिंह रंधावा को किस देश में भारतीय समुदाय के पहले प्रतिनिधि के रूप में चुना गया है? तो फ्रेंड्स इन्हें जर्मनी में भारतीय समुदाय के पहले प्रतिनिधि के रूप में चुना गया है। किन्हें चुना गया है? गुरदीप सिंह रंधावा को, जिन्हें आप सभी पिक में देख सकते हैं। तो रंधावा जर्मनी के क्रिश्चियन डेमोक्रेटिक यूनियन के पहले भारतीय प्रतिनिधि हैं। और फ्रेंड्स ये जो पार्टी है ना, ये जर्मनी की सबसे मजबूत राजनीतिक पार्टी है, जिसका नेतृत्व वर्तमान में फ्रेडरिक मर्ज कर रहे हैं। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद से यह पार्टी सबसे ज़्यादा समय तक सत्ता में रही है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भारत का पहला गोल्ड और सिल्वर फंड किसने पेश किया है? तो फ्रेंड्स जो भारत का पहला गोल्ड और सिल्वर फंड है ना, इसे पेश किया गया है एडलवाइस म्यूचुअल फंड के द्वारा। अब डिस्कस कर लेते हैं टॉप टेन स्टैटिक जी के क्वेश्चन। कंप्यूटर को हिंदी भाषा में कहा जाता है संगणक। असहयोग आंदोलन के दौरान गांधी जी ने ब्रिटिश सरकार द्वारा दी गई किस उपाधि में किस उपाधि को वापस कर दिया था? केसर ए हिंद की उपाधि को। कायदे आजम किसे कहा जाता है? मोहम्मद अली जिन्ना को। किसने गांधी जी के दांडी मार्च की तुलना श्री राम की लंका यात्रा से की थी? मोतीलाल नेहरू ने। किसने कहा मध्य रात्रि के टकोर पर जब संसार सोता है, भारत अपने जीवन व स्वतंत्रता के लिए जाग उठेगा? ये कहा गया था जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा। ओ एम आर का पूर्ण रूप क्या है? तो ऑप्टिकल मार्क रीडर है। अर्जुन अवार्ड कौन देता है? तो प्रेसिडेंट के द्वारा अर्जुन अवार्ड दिए जाते हैं। पेनल्टी कॉर्नर किस खेल से रिलेटेड है? तो ये हॉकी से रिलेटेड है। वाटर पोलो टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? कुल सात खिलाड़ी होते हैं। ओलंपिक ध्वज में पांच छल्लों का संबंध क्या होता है? तो पांच महाद्वीपों से होता है। कल की क्लास में आपसे जो क्वेश्चन पूछे गए थे उनके आंसर देख लेते हैं। परम पोरुल सुपर कंप्यूटर का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो एन आई टी तिरुचिरापल्ली में इसका उद्घाटन किया गया है। जैव विविधता रजिस्टर पाने वाला पहला मेट्रो शहर कौन सा बन गया है? कोलकाता। कोलकाता किस नदी के किनारे है? हुगली नदी के किनारे है। निम्न में से कौन सा एक सर्च इंजन नहीं है? तो इंस्टाग्राम नहीं है। भारतीय संविधान सभा के उद्घाटन अधिवेशन की अध्यक्षता की गई थी डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा जी के द्वारा। अब आप लोगों के लिए कुछ क्वेश्चन हैं जिनके आंसर आप सभी को देने हैं कमेंट्स बॉक्स में। खबरों में रहा गोल्डन वीजा किस देश से संबंधित है?
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ ने किस देश के सैफ अहमद को कार्यवाहक अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, विक्टोरिया जलप्रपात किस नदी से संबंधित है? नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है, जोजिला दर्रा किसको आपस में जोड़ता है? तो फ्रेंड्स, इन सब के आंसर आप सभी को देने हैं कमेंट्स बॉक्स में। आज की क्लास आप लोगों को कैसी लगी कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। साथ ही क्लास को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।